चलिए इस वीडियो में हम क्रोनोलॉजी देखेंगे। आजकल ज़्यादा प्रश्न आ रहे हैं यहाँ से, तो दो तीन प्रश्न आपके इसी वीडियो से आ जाएंगे आपकी परीक्षा में, इसलिए इसको नोट कर लीजिएगा और बार-बार सुनेंगे वीडियो तो याद हो जाएगा। इसमें आपको सन याद रखना है, तो समय याद रखना है, क्रोनोलॉजी याद रखना है, कौन सी संधि पहले हुई कौन सी बाद में हुई। आजकल एपीओ का जैसा आपने पेपर देखा मिक्सअप कर दे रहा है, अर्थात आंग्ल सिख युद्ध को आंग्ल और मराठा निजामों के मध्य युद्ध हो गया और आंग्ल फ्रांसीसी युद्ध हो गया, इन सबको मिला कर दे दे रहा है, तो मिक्सअप होने से आपको और ज़्यादा कठिनाई हो रही है। तो हमने इसीलिए एक ही वीडियो में तीनों चीज़ों, तीन चार जो महत्वपूर्ण है जो आते हैं बार बार, उनको मैंने दे दिया, इससे आपको आसानी होगी। पेड ग्रुप में हम ये पीडीएफ भी शेयर कर देंगे। प्रारंभ करते हैं आंग्ल फ्रांसीसी युद्ध से। देखिए हम केवल फैक्ट पे हम चर्चा करेंगे, अगर हम कहानी पूरी जाएंगे एक एक युद्ध के बारे में तो काफ़ी लंबा वीडियो हो जाएगा और लक्ष्य हमारा कुछ और है, तो उसी लक्ष्य पर केंद्रित होकर के ये वीडियो है। तो आंग्ल फ्रांसीसी युद्ध, जिसको कर्नाटक युद्ध के नाम से जाना जाता है, कर्नाटक के आसपास हुआ था। हालांकि ये प्रभावित था जो यूरोप में उस समय सप्तवर्षीय युद्ध हो रहा था उससे प्रभावित था। तो प्रथम जो आंग्ल फ्रांसीसी युद्ध होता है भारत में, उसमें ए ला शाबेल की संधि होती है, ये यूरोप में होती है, लेकिन 1748 में संधि होती है जिससे कि अंत होता है इस युद्ध का। द्वितीय जो होता है पांडिचेरी की संधि से 1755 में इसका जो है समापन होता है। तृतीय जो है पेरिस की संधि से जो यूरोप में होती है और यहाँ भी युद्ध समाप्त हो जाता है आंग्ल और फ्रांसीसियों के मध्य सत्रह में। तो 1748, 1755 और सत्रह नोट करने वाली बात है कि सत्रह के पहले ही 1760 ईस्वी में वांडीवाश का युद्ध होता है अंग्रेज और फ्रांसीसियों के मध्य, और जो फ्रांसीसी गवर्नर लाली था उसको आयरकुट ने बुरी तरह पराजित कर दिया था। कब? 1760 ईस्वी में वांडीवाश का युद्ध। तो वांडीवाश को भूलिएगा मत, यह पेरिस की संधि के पहले होता है, तृतीय कर्नाटक युद्ध के पहले। आंग्ल मैसूर युद्ध में आते हैं तो आंग्ल मैसूर युद्ध जो प्रथम युद्ध होता है उसमें हैदर अली विजयी होता है अंग्रेजों से, मद्रास की संधि के द्वारा इसका अंत होता है इस युद्ध का सत्रह सौ उनहत्तर में। द्वितीय मंगलोर की संधि सत्रह सौ चौरासी में होती है और हैदर अली और टीपू इसलिए लिखा है मैंने क्योंकि हैदर अली बीच में ही एक दो विजय करने के बाद एक पराजय भी बीच में होती है उसकी, लेकिन बाद में विजयी भी होता है युद्ध में, और लेकिन घायल होने की वजह से मारा जाता है। टीपू सुल्तान कमान संभालता है और उस समय मैकार्टनी जो होता है कर्नाटक का गवर्नर होता है, वहीं बंगाल का गवर्नर जनरल उस समय वारेन हेस्टिंग्स होता है। ठीक है, तो मंगलोर की संधि सत्रह सौ चौरासी में। तृतीय जो संधि होती है आंग्ल मैसूर, वो श्रीरंगपट्टनम की संधि, तृतीय जो युद्ध होता है उसमें श्रीरंगपट्टनम की संधि होती है सत्रह सौ बानवे में टीपू और अंग्रेजों के मध्य, और यह कार्नवालिस उस समय गवर्नर जनरल रहता है बंगाल का।
इसमें टीपू के ऊपर काफ़ी जो है आ, कह सकते हैं कि अपमानजनक संधियाँ थोपी जाती हैं, जिसको टीपू बर्दाश्त नहीं करता, संधि को तोड़ता है। अंततः जो है टीपू चौथे युद्ध में मारा जाता है वेलेजली। एक प्रकार से कहें तो अंग्रेज स्वयं ही नहीं चाहते थे कि अब ये संधि के द्वारा भी ये कायम रहे, इसको मारना ही चाहते थे और टीपू मारा भी गया चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध में वेलेजली। उस समय जो है जब टीपू मारा गया तो उस समय वेलेजली गवर्नर जनरल था। आपको बाद में बताएंगे कभी हम किसी वीडियो में कि टीपू को, टीपू के हारने के कई ऐसे कारण थे अंग्रेजों के द्वारा जो है, जो हैदर अली की जो व्यवस्था थी उसको टीपू ने फॉलो नहीं किया या फिर फॉलो नहीं कर पाया, जिसके कारण अंग्रेज उसको अपने साथ ले आए जिसको हैदर अली अपने साथ ले आया था, तो इसीलिए पलट गई बाजी। बाद में किसी वीडियो में डिस्कस करेंगे। अब मराठा वीएस अंग्रेज मुगल निजाम, जितने भी मराठाओं के युद्ध संधियां हुई इसको याद रखिएगा, ये बहुत पूछता है। तो पुरंदर की संधि 1665 में जो मुगल और अंग्रेजों के मध्य, मुगल और मराठों के मध्य हुई थी, मुगल की तरफ से जयसिंह और शिवाजी के मध्य यह संधि हुई थी। पुरंदर की संधि कब? 1665 में। इसको देखिए क्रम से मैंने लगाया है तो क्रमवार ही याद रखना है। फिर संगोला की संधि 1750 में हुई, बालाजी बाजीराव पेशवा थे और राम राजा के मध्य। झलकी की संधि सत्रह सौ बावन में हुई, बालाजी और निजाम के मध्य झलकी की संधि सत्रह सौ बावन। फिर राक्षस भुवन की संधि सत्रह सौ तिरसठ में माधवराव और निजामों के मध्य। कंकापुर की संधि फिर इसके बाद हुई सत्रह सौ उनहत्तर में माधवराव वीएस जनौजी के मध्य। सूरत की संधि अभी पूछा भी था एपीओ में सत्रह सौ पचहत्तर में रघुनाथ राव और अंग्रेजों के मध्य। फिर पुरंदर की द्वितीय संधि होती है सत्रह सौ छिहत्तर में, पुरंदर की प्रथम संधि सोलह सौ पैंसठ में, पुरंदर की द्वितीय संधि होती है सत्रह सौ छिहत्तर में नारायण राव, जो माधवराव नारायण राव थे, और अंग्रेजों के मध्य। बड़गांव की संधि भी सत्रह सौ उन्यासी में होती है, यह भी माधवराव नारायण राव और अंग्रेजों के मध्य होती है। सालबाई की संधि इसके बाद होती है सत्रह सौ बयासी में नारायण राव और अंग्रेजों के, वही माधवराव नारायण राव और अंग्रेजों के मध्य। बसीन की संधि 1802 में होती है, यह भी पूछा था, कई बार पूछ चुका है। बाजीराव द्वितीय, पेशवा बाजीराव द्वितीय और अंग्रेजों के मध्य हुई। फिर देवगांव की संधि हुई 17 दिसंबर 1803 में भोसले और अंग्रेजों के मध्य हुई। अर्जुन गांव की संधि देवगांव के बाद ठीक अर्जुन गांव की संधि होती है, सिंधिया और अंग्रेजों के मध्य होती है, 30 दिसंबर 1803 में होती है यह। तो 17 दिसंबर को होता है देवगांव, तीस दिसंबर को होता है अर्जुन गांव। तो देव अर्जुन, अर्जुन देव कभी नहीं, देव अर्जुन, इस ढंग से याद रखें, याद हो जाएगा। फिर राजापुर की संधि होती है 1804 में होलकर और अंग्रेजों के मध्य। फिर पूना की संधि, यहाँ थोड़ा सा गड़बड़ हो गई थी तो हमने इसको राजापुर की संधि के बाद दोस्तों ये नागपुर की संधि आता है 1816 में, याद रखिएगा। राजापुर की संधि के बाद नागपुर की संधि आती है कब? 1816 में, ठीक है, नागपुर की संधि। फिर पूना की संधि आती है जून 1817 में बाला बाल, बाजीराव और अंग्रेजों के मध्य, बाजीराव द्वितीय और अंग्रेजों के मध्य। उसके बाद ग्वालियर की संधि 1817 नवंबर में दौलत राव सिंधिया और अंग्रेजों के मध्य। मंदसौर की संधि जो होती है 1818 में होलकर और अंग्रेजों के मध्य। ये दोनों ही पूछा था इस बार, नागपुर भी पूछा था, ठीक है। तो ये इतनी संधियां महत्वपूर्ण हैं, इसको आपको याद रखना ही रखना है और कोई विकल्प नहीं है। बाकी कहानी के लिए जब हम आंग्ल सिख युद्ध पढ़ाएंगे, अपने आंग्ल सॉरी मराठा के जितने भी युद्ध हैं वो पढ़ाएंगे, उसके लिए अलग वीडियो बनाएंगे, उसमें आपको और अच्छे से याद हो जाएगा क्योंकि उसमें पूरी कहानी आप पढ़ेंगे, ठीक है ना। तो उस वीडियो का इंतजार करिए, आप लगातार हमारे चैनल से बने रहिए, चैनल सब्सक्राइब अवश्य कर दें ताकि आपके वीडियोज़ मिस ना हो। सारे वीडियो मैं ज़रूरी बनाता हूँ, एग्ज़ाम ओरिएंटेड ही बनाता हूँ। तो आंग्ल सिख युद्ध की बात करें तो आंग्ल सिख युद्ध भी बहुत महत्वपूर्ण है, इस बार एपीओ के एग्जाम में इसको भी पूछा था। तो अमृतसर की संधि जो सबसे पहले होती है चार्ल्स मेटकाफ और रणजीत सिंह, राजा रणजीत सिंह के मध्य। कब? अमृतसर की संधि कब होती है? 1809 में। फिर लाहौर की संधि होती है, फिर भैरोवाल की संधि होती है, लेकिन सन याद रखना जरूरी है। 1809 में अमृतसर की संधि, लाहौर की संधि 1846 मार्च में, और भैरोवाल की संधि 1846 दिसंबर में। और लाहौर और भैरोवाल की जो संधि होती है वो दलीप सिंह उसका नेतृत्व करते हैं, सिखों का नेतृत्व करते हैं, ठीक है। तो लाहौर की संधि 1846 मार्च, भैरोवाल की संधि 1846 दिसंबर। बाकी और भी महत्वपूर्ण है, युद्ध तो बहुत ज़्यादा है, लेकिन ये सब बहुत ज़्यादा पूछ रहा है। अगले युद्ध में हम जो प्रमुख मुगलों के समय युद्ध होते हैं उनसे संबंधित वीडियो जरूर बनाएंगे, उसका भी क्रोनोलॉजी आपको बता देंगे। तो हमारे वीडियोस आप देखते रहें, लगातार लाइक अवश्य करते रहें। दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो शेयर भी करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसका लाभ भी ले सकें। बहुत बहुत धन्यवाद।